नमस्कार, जय हिंद, आप सभी का स्वागत है master over essay के session में। Let's Crack UPSC channel पे लगभग हम लोग काफ़ी एफिशिएंट और वो स्टैंडर्ड कंटेंट जो आपके एग्जाम में यूज होता है हम लोग कोशिश कर रहे हैं देने का। और उसी दौरान अगर आप पिछले कुछ सालों में चेक करेंगे तो essay has been some of the fortes that through this channel we have been giving you. Master और essay का यही एक सबसे बड़ा फायदा होने वाला है कि आपको वो कंटेंट मिल सकता है या वो स्पेशलाइजेशन डेवलप हो सकता है where in this examination hall you are going to just nail it. तो आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है। उम्मीद है you can hear me out. I hope you can hear me out. आवाज पहुंच रही है। गुड मॉर्निंग, गुड मॉर्निंग, जय हिंद, जय हिंद। आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है। उम्मीद है आप बेहतर होंगे। अच्छा देखिए, आप लोग से एक दरख्वास्त है और वो दरख्वास्त ये है कि you should prepare your photographs with you. कुछ अपना बढ़िया फोटोग्राफ निकाल के रख लीजिए और फोटोग्राफ इसलिए रख लीजिए क्योंकि I feel that you are going to get your rank here. और इस रैंक के लाने में एक इंस्ट्रूमेंटल पेपर बहुत बड़ा गेम प्ले करता है, वो है the essay. So if I just try to focus, मजेदार बात है, अभी हम essay के बारे में डिस्कस करेंगे आपसे, but for the time being prepare your photographs. I feel that you are going to get through. और जल्दी से हम आपको कुछ बता देते हैं। देखिए, अगर आपको मन करता है कि हमारे साथ जुड़ना है, अनअकैडमी के साथ जुड़ना है, तो बहुत सारे ऑप्शंस हैं। एक्सटेंशन ऑफर भी अभी चल रहा है जिसमें आप सीएमसी कोड लगा के 12 महीने पे 4 महीने का, 18 महीने पे 6 महीने का एक्सटेंशन ले सकते हैं और सारे कोर्सेज अवेलेबल रहेंगे। essay का खास करके हम आपको बता रहे हैं, we are having this promise for you. आप प्रीलिम्स निकालिए, मेंस हमारी तरफ से पूरा आपका absolutely free for you all, and you take out your mains, we are there for your interview. उसी दौरान में हमने काफी बैचेस भी लॉन्च कर रखे हैं जो कि 5 जून से ऑलरेडी चालू हो चुके हैं और सीएमसी कोड का इस्तेमाल करते हुए आप लाभ ले सकते हैं। So options also have begun with us. You can try to take up any optional, maybe it's PSIR, sociology, geography, history, anthropology, जो आपके मन में लगता है कि मुझे चुनना है, चुन लिया है, उसको कर सकते हैं आप। आइए बात करते हैं the essay. Now I want you to understand a difference first. Very good afternoon everyone. आपको essay लिखना है या आपको वो essay लिखना है जो upsc में आपको 140 प्लस मार्क्स दिला दे। And I am looking for 140. इस बार का एवरेज वैसे कम रहा है पर 142, 144 can be seen. आइए चर्चा करते हैं कि आपको क्या essay लिखना है, कौन सा लिखना है और कैसे लिखना है, इस पे कुछ विचार कर लिया जाए। So when I start my essay throughout the market, throughout the institutions, throughout the museums of YouTube and et cetera, et cetera, et cetera, I feel a lot of perceptions have been made about essay. Essay को अलग-अलग तरीके से आंका गया है। As many minds are there as the perception of essay would flow in. किसी को लगता है कि essay बस एक आर्टिकुलेशन ऑफ आइडिया है जिसको लिख के आ जाओ। किसी को लगता है इतना ज्यादा पैराग्राफ्स लिख दो। किसी को लगता है कि कम पैराग्राफ लिखो, बड़े-बड़े लिख दो। किसी को लगता है एग्जाम्पल ही एग्जाम्पल दो। So lot of things are already going on into the market and everywhere, और आप लगभग सुनते भी हैं। अब जाहिर सी बात है कि आप अगर इतने लोगों को सुनेंगे तो मन में तो ये होगा कि मैं आखिर किसको चुनूं।
Whom I should, uh, maybe depend upon, select as my strategist? That's a problem. ये एग्जिस्ट करता है। कोई बोलता है कि नहीं ऐसे में बस आपको यही लिखना है, इंट्रोडक्शन लिखो, फिर नीचे कंक्लूजन ऐसा होना चाहिए, बहुत सारे पॉइंट्स हैं। But I want you to understand one thing today, that we all might be in a dilemma. और डिलेमा क्या है, अगली इमेज इस डिलेमा को क्लियर कर देगी। ये है द ग्रेट essay डिलेमा, यही है वो ग्रेट essay डिलेमा। Now these are X institution, institution named X. वो बोला कि खाली इतना पार्ट में ऐसे करके आओ, बढ़िया नंबर आएगा। कोई बोला कि बस वाई इंस्टीट्यूशन बोला यही करके आओ। When I say institution, it can be an individual and entity. किसी ने ऐसे को बस सोचा कि कान की तरह उसी के बारे में बात करने लगा। कोई बोला पैर टाइप का हो गया ऐसे, तो उसको वैसे ही लिख दो, ये ये हो गया। किसी ने बोला टेल टाइप का है। The problem here is essay if taken into piecemeal approaches, जैसा कि हो रहा है पीछे इमेज में, अगर essay का इमेज बस इतना है कि आर्टिकुलेशन ऑफ आइडिया है, मात्र मात्र मुझे फैक्ट्स लिखने हैं, मात्र मुझे यही करना है, तो वो essay नहीं है sir. It's not an essay you are writing. If you need to write an essay, if you want to write an essay, it is not for any other entity, it is for UPSC, and UPSC has set some command. UPSC ने कुछ कमांड रखे हैं। खुद सोचिएगा, आखिर जनरल स्टडीज के पेपर 1, 2, 3, 4 ही क्यों है और वो उसी ऑर्डर में क्यों है? फिर कुछ तो सोच के बनाया होगा। Why does paper 2 command polity, governance, social justice? Why paper 2 only? Why it was not there in paper 3? कुछ तो सोचा होगा। जिस दिन आप ये सोच लें कि हाँ, there is something instrumentally playing in this setting up of the paper, then you get an idea कि मुझे piecemeal approach तो कभी करना ही नहीं है। What I have to do is, I have taken up this humongous essay thing with me. I will try to be there with all the ideas given by rather every institution, but I will devise my own strategy. मुझे अपना strategy बनाना है ताकि मैं इस humongous UPSC के essay paper को पूरे कॉम्प्रिहेंसिविटी के साथ देख सकूं। तभी समझ में आएगा। कॉम्प्रिहेंसिव नेचर के साथ आप नहीं देखेंगे तो ऐसे समझ में नहीं आएगा सामने वाले को, और उसको आपको नंबर देना है। अगर वो आपको नंबर देना चाहता है तो उसे नंबर खींचिए पकड़ के, दे नंबर, कैसे नहीं देगा। पर उसके लिए आपको डिजर्विंग essay भी लिखना होगा। क्या होगा आइए फिर देखते हैं। Now I have given a new term to this. हो सकता है अगले कुछ दिनों में ये मार्केट में बूम करेगा चारों तरफ, but I have deciphered the UPSC essay as the omni essay. ये है मेरा essay, द ओमनी essay. समझिएगा गौर से, बड़ा ईमानदारी से, और हम आपको वही चीज बता रहे हैं जहां पे नंबर आएंगे। I can bring here, we have, we had discussions with the toppers also, जो जुड़े रहे और उनका essay में इंप्रूवमेंट हुआ स्कोर। अगर आप चाहते हैं कि इंप्रूवमेंट हो तो थोड़ा समय जरूर देना पड़ेगा आपको, थोड़ा समय देना पड़ेगा।
I want to not write an essay, I want to write the omni essay for UPSC. अब सवाल यह है कि how do I distinct between the any essay और the omni essay? Omni essay जो होगा, आइए समझते हैं क्या होगा इसमें। The omni essay that I want to talk about, the omni essay that I want to talk about has certain features. Number one, it has got your comprehensive nature. And when I say this, I want you to prove it right now. आइए देखते हैं, आपके सामने हम एक फैक्ट लिखते हैं, देखते हैं आप में से कितने लोग इसके ऊपर गिरते हैं, कितना क्या सोचते हैं। कॉम्प्रिहेंसिव बात करेंगे। आइए, आपके सामने हमने लिखा है स्ट्रगल। एक वर्ड है आपके सामने struggle. I want you to run your mind और मुझे वो थीम्स बताइए जहां पे आप स्ट्रगल को यूज करेंगे। चालू हो जाइए, आपको बस वो थीम्स बतानी है जहां आप स्ट्रगल करेंगे। चलिए, जैसे एक थीम हमने आपको एग्जांपल दिया, लाइफ फुल ऑफ स्ट्रगल्स। आप बताइए, I have given you one hint. चलिए, हमें आपका कॉम्प्रिहेंसिव नेचर देखना है। रोल इन, चलिए बताना चालू करिए। What do you feel struggle और कहां? विमेन स्ट्रगल, चलिए ठीक है, विमेन स्ट्रगलिंग, विमेन एंगल आया। और बताते रहिए, come on, keep on going. Srishti ji says women, women gig worker, vulnerables, vulnerables, चलिए वल्नरेबल्स आ गया, वल्नरेबल्स आ गया। और, और struggle, struggle, success, success, struggle से सक्सेस मिलेगा। और, और बताइए, स्ट्रगल से सक्सेस मिलेगा। Transgender issue, struggle, education struggle, poverty, struggling people and still trying to find out, struggle, education नहीं मिल रहा होगा या मिलना चाहिए, स्ट्रगल। और बताइए, इनइक्वालिटी, पॉवर्टी, साइट वर्कर्स। और सोचिए, और एम्बिट बड़ा करिए, और हराइजन में जाइए, look at that, find out it, struggle कहां कहां है, सोचिए। फ्रीडम, फ्रीडम, हिस्ट्री आ गया, फ्रीडम आ गया, स्ट्रगल हो रहा है। और सोचिए, come on, come on, come on, employment, child labour, struggle, employment चल रहा है या अनएम्प्लॉयमेंट, चाइल्ड लेबर स्ट्रगल, अपने परिवार को संभालने के लिए child labour. Good morning, good morning, diseases, diseases, struggle चल रहा है, लाइफ का ही स्ट्रगल चल रहा है। जॉब, जॉब भी स्ट्रगल चल रहा है, job struggle, governance deficit struggle, governance struggle चल रहा है, बहुत बढ़िया। और बताइए, गवर्नेंस भी स्ट्रगल चल रहा है, डेफिसिट है, केटर क्लाइमेट चेंज एक स्ट्रगल है, वो भी क्लाइमेट चेंज के लिए भी स्ट्रगल चल रहा है। और बताइए, governance, climate change, disease, employment, child labour. और बताइए, come on, come on, keep on, keep on rolling in. अरे इतने लोग हैं, आप लोग पैंसठ दिमाग इस समय वर्क कर रहे हैं। I want you to give me answers. Export import struggle, economy, economy struggle कर रही है। और बताइए, और maybe to bring on some economic reform struggle is needed. Geopolitics, देखिए अब और दायरा बढ़ा, जियोपॉलिटिक्स, जियोपॉलिटिक्स, और, और सोचिए, और सोचिए, disaster, disaster, okay, so we struggle during disasters, we are struggling to maintain some disasters, manage some disasters, बहुत बढ़िया। Struggle to protect, struggle to clear competitive exam, बहुत बढ़िया। We got our competition also, geopolitics also, we got our struggle to protect also, internal security also. बस अब रुक जाइए, अब रुक जाइए, अपनी जिंदगी का पिछला पांच मिनट रिवाइव करिए। जैसे ही हमने बोला कि आपको ऐसे में कॉम्प्रिहेंसिवनेस लाना है और मैंने एक वर्ड दिया स्ट्रगल, आप सब एक रेस में थे और उस रेस में हमने क्या ढूंढा? हमारे जीएस के papers. Very normal to you, very natural to us. हम UPSC एस्पिरेंट, UPSC से जुड़े हुए हैं, हमारी भाषा भी जनरल स्टडीज है। हम किसी को नमस्कार या प्रणाम भी करते हैं तो जनरल स्टडीज के हिसाब से ही करते हैं, यह हमारी एक टेंडेंसी बन चुकी है। हम चाहते हैं कि थोड़ा सा आप अपने आप को फिर से रिओरिएंट करिए और अब आप उस प्रक्रिया के बारे में सोचिएगा जो हम आपसे डिस्कस करने वाले हैं, और आप सोचिएगा इंपैक्ट कितना बड़ा बनेगा। सोचिएगा, my word was struggle to you. एक नदी स्ट्रगल करती है अपने पर्वत से निकलकर ओशन तक जाने के लिए, उस स्ट्रगल को याद करिए। सोचिएगा स्ट्रगल में हमने क्या किया, हमने आप और हमारे स्ट्रगल को बहुत कम दिखाया, हमने दिखाया वो देखो पर्वत से निकली अभी वो ओशन तक जाएगी। इस स्ट्रगल को आप देखिए, मिलियंस ऑफ ईयर्स इस स्ट्रगल को देखिए, ये पूरा धरती जो बना इस स्ट्रगल से बना है। Everything that has been made up is this struggle. एक पॉइंट। दूसरा, वो जो पौधा निकलता है मिट्टी से, वो कितना स्ट्रगल करके मिट्टी को हटा हटा के हटा हटा के तब बाहर निकलता है, तब आपको फ्रूट्स देता है। स्ट्रगल। वो जो मां नौ महीने तक अपने पेट में लेके घूमती है बच्चे को, स्ट्रगल। अब आप सोचिए हमने किया क्या। आप सोचिए अगर आपको गूजबम्प्स आ गए हो तो जरूर हां करिएगा। अगर आपको गूजबम्प्स आ गए, क्योंकि हमें तो आ जाते हैं सब करते हुए, अगर आपको गूजबम्प्स आ गए हो तो जरूर बताइएगा। ये इंपैक्ट है जो अभी आपने फील किया, ये इंपैक्ट है। जहां बाकी के लोग अभी तक इसी में फंसे हुए थे, आप एक कदम आगे गए। आपने बोला मुझे स्ट्रगल में सिर्फ अपना जीएस नहीं दिखाना। I don't only talk to about talk about the geopolitics, IR etcetera. I want also to include an element and the elements of my life and the subsets of it. Struggle truth, सत्य से बड़ा क्या ही स्ट्रगल होगा। खुद सोचिए आप, सत्य से बड़ा क्या स्ट्रगल हो सकता है। अगर ऐसे में कॉम्प्रिहेंसिविटी चाहिए तो आपको सिर्फ और सिर्फ अपने उस विचार कि मुझे सिर्फ एक ही एंगल देखना है, इसको बंद करिए। आप UPSC एस्पिरेंट हैं, I am there with you, but I want you to see the bigger broader horizons that are there for every essay topic. Struggle बोलते ही सिर्फ ये नहीं इकोनॉमी स्ट्रगल, टेक्नोलॉजी स्ट्रगल। अरे आप बताइए, हर सांस एक स्ट्रगल है, everything is struggle, and give hammerings of those examples which are going to make an impact. तब होगा आपका कॉम्प्रिहेंसिव essay. और मजाल है कि नंबर ना मिले आपको, मान ही नहीं सकते हम। ये पढ़ने के साथ ही अगर आपने एक्सप्रेस कर दिया अपना आइडिया, पढ़ने के साथ ही सामने वाला आप पे एकदम फिदा है। अभी अब वो आपको नंबर देना चाहता है, पर ये हुनर आपको बनाना पड़ेगा। ऐसा नहीं कि आज हमने पहली बार आपके सामने स्ट्रगल लिख दिया तो हम बहुत प्रिपेयर्ड हैं। Ideas keep on coming from everywhere. आपके साथ होगा, हो सकता है कुछ महीनों में हो, पर हमारे पास इतना समय नहीं। If I have to write down paper in September और maybe the coming year, you will have to develop this style. और वो होगा कैसे? I have to become very comprehensive. I have to leave the horizon और the parameter of general studies only and I have to trespass it. मुझे आगे निकल के इसको करना पड़ेगा, तभी शायद मुझे फायदा मिलेगा। So if I can have your promise on this कि हम जितने सेशंस यहां करेंगे इसमें हम आपको जो टूल्स देंगे आप उसको बस फिक्स कर दीजिए अपने essay में, और आप विश्वास मानिएगा इट इज स्टिल सब्जेक्टिव। ऐसा नहीं कि आपने लिख दिया तो वो आपको नंबर देगा ही देगा, क्योंकि कैसे लिखा क्या लिखा इस पे भी डिपेंड करता है। But these tools that I am going to give you have been effective since long, और हर साल हम इसको अपडेट करते रहते हैं। हर साल हम आपको इसमें नई चीज देंगे, ऐसा नहीं कि आपको जो हो चुका है वही मिलेगा। I will give you new things every time when I do these sessions. हमारे पास एक से एक चीज हम निकालते रहते हैं, पढ़ते रहते हैं, उसको रखे रहते हैं, and I try to give you. तो सबसे पहला जो हमारा चैलेंज था वो था कॉम्प्रिहेंसिव नेचर। इस ओमनी essay के लिए सबसे बड़ा चैलेंज था मेरे पास कॉम्प्रिहेंसिव नेचर। इसको आपको सारे बाउंड्रीज को तोड़ते हुए, वो कोई गाना था ना कि तोड़ दे सारे, क्या था, I am not able to recall, वो तोड़ दे सारे बंधन को, शायद ऐसे कुछ था। But I want to shatter all the walls today and I want to go into the ambit of GS. I will be in the point of ambit also, but I would also want to am-, enter the ambit of life and its subsets. मुझे एंटर करना ही पड़ेगा। अगर मैं एंटर नहीं करूंगा तो आप इमेजिन मत करिए कि मेरे 140 आएंगे। आप बेहतरीन ऐसे लिख के आएंगे, हम पे पूरा यकीन है आप पे, आप बेहतरीन लिख के आएंगे, पर उस बेहतरीन का डेफिनेशन आपने दिया है, उस एग्जामिनर ने नहीं दिया है। वो एग्जामिनर तब उसको बेहतरीन टैग करेगा जब आप उसमें जीएस की चीजें सब्जेक्टिवली और आप उसमें डालेंगे अपने लाइफ के एग्जाम्पल्स, लाइफ के इमोशंस और सबसेट्स ऑफ लाइफ। तब आप देखिएगा किसी की हिम्मत नहीं अब इसको कम कर दे। मेरा omni essay will have to talk about a vision. एक विजन आपको देना पड़ेगा।
आप अगर विजनरी हैं तो आपको अपने essay में वो बताना पड़ेगा। सिर्फ रोना धोना नहीं essay में बैठ के। अगर सिर्फ रो धो रहे हैं तो आप बहुत निगेटिव बन गए। essay का मतलब ही है you essay your idea, you write down your idea and you tell to the examiner. अगर निगेटिव भी आप बोलोगे ना सर, तो मैं इसमें आपको 10 पॉजिटिव निकाल के दूंगा, क्योंकि मेरे पास आइडियाज हैं, I am there with this. और मुझे ही बनना है अगला अधिकारी आईएएस, तो मुझे जब तक ये विजन नहीं होगा I can not do this. आपको अपना विजन हर समय दिखाना है, पर विजन दिखाने का यह मतलब नहीं है कि आप हर सोल्यूशन बताते फिरें। विजन दिखाने का है आपने ब्रॉड चीजें कवर की, then 1-2 lines on what your vision is. Science technology का क्वेश्चन है, विजन क्या है मेरा? मेरा यही विजन है कि जब तक ये रहे बस ह्यूमैनिटी के लिए मदद करने के लिए रहे, इसको बिगाड़ने के लिए नहीं रहे। योर विजन, वाटर आपका विजन क्या है, रिसोर्सेज आपका विजन क्या है। We want your visions to be there. और ये विजन आएगा as we take up the topics here, जो हम आपसे बताएंगे हम लोग कैसे करते हैं। जैसे हम टॉपिक्स लेंगे, हम हर किसी में आपका विजन बताएंगे, बनाएंगे, हम लोग मिलके बनाएंगे ताकि हम उसको एग्जाम में लिख सकें। We have to be visionary. देखिए आप अपने लाइफ में देखिए, आसपास दिखेंगे 100 लोगों का सैंपल साइज लेंगे ना, तो आपको एक आदमी बस मिलेगा जो आपसे बड़ा पॉजिटिव बात करेगा। हमारी लाइफ में भी है, जितना आप आसपास जितना भी देखें, आप include the people around your family, around the friends, जितना लोग से मिलेंगे ना, आपको बस एक ही दो लोग मिलेंगे जो आपसे पॉजिटिव बात कर पाएंगे। बाकी सब चालू ही परेशान से करेंगे, परेशानी वाली बात, परेशानी वाला सोल्यूशन, परेशानी वाली एंडिंग। बहुत कम मिलेंगे जो आपको लगेगा कि हाँ बड़ा पॉजिटिव बात कर रहा है, एंड भी पॉजिटिव, स्टार्ट भी पॉजिटिव, थ्रू आउट पॉजिटिव, बहुत कम मिलेंगे। आपको क्या लगता है मैं अपने आप को बहुत बदल नहीं सकता हूं, पर इस पेपर के लिए, essay के लिए अगर मैं थोड़ा भी पॉजिटिव हो रहा हूं, I just want to crack it. अगर लाइफ में हो गए तो बहुत अच्छी बात है, पर अगर पेपर के दौरान भी हो गए तो भी कितनी बड़ी बात है। I want you to be positive. अगर लिखा है पॉपुलेशन बेन है बहुत बड़ा, अब बोले कैसे सर, आप उसको काउंटर करिए ना, ये तो आपका essay का टॉपिक है, पॉपुलेशन बेन है, बोले कैसे? अरे इतनी बड़ी 146 करोड़ की आबादी लेके घूम रहे हैं, निकल गए कहीं पे झंडा लेके, तो आप सोचिए कौन रोकेगा? तो हम निकलते नहीं है। पॉलिटिक्स ने हमें ऐसा बना रखा है, जिस दिन हम जागरूक हो गए उस दिन कौन रोकेगा? तो कोशिश करिएगा, let's be positive in essay, ये बहुत इंपॉर्टेंट है हम लोग के लिए। तो when I say omni essay, I want to be visionary, I want to be comprehensive, I want you to develop one more style, और ये आप कर लेंगे, पक्का कर लेंगे। जैसे नदी बहती है ना, बह जाइए, जैसे नदी बहती है ना, बह जाइए वैसे, एक बार बह के देखिए। जिंदगी में एक चीज जरूर आप समझिएगा, अगर कोई काम आपके पास खुद चल के आ रहा है ना और उसमें डिसीजन लेना हो, सोचिए मत, let the time flow and you flow with it. विश्वास मानिएगा, अच्छा फील करेंगे। वही ऐसे है। This essay actually requires a flow, और ये फ्लो नदी से सीखिए। वो निकली वहां से, प्लेन में पहुंची, डेल्टा बनाई। आप भी ऐसे ही करिए, निकलिए जोश से एकदम, क्या क्या जोश है मेरे अंदर। तो जितनी चीजें स्टार्टिंग में जोश वाली हैं, इंट्रोडक्शन, पैराग्राफ, स्टार्टिंग के पैराग्राफ्स खुद देखिए आप, सारा इंट्रोडक्शन जोशीला, इतना इंपैक्ट बना है कि सामने वाले एग्जामिनर दस कॉपी को साइड करके बोले ये कॉपी है भाई, इसको बनाओ, इसको तो डेढ़ सौ नंबर, ऐसा चाहिए। अब धीरे धीरे अपने आप को काम एंड कंपोज, आराम से प्लेन एरिया में चल रहे हैं, आराम से प्लेन एरिया में चल रहे हैं, बस क्या कर रहे हैं, पर्ल्स ऑफ विजडम जितना बटोरा हुआ है उसको लिखते जा रहे हैं। एग्जामिनर भी समझ चुका है कि आप देखिए अपना जोश दिखाया, अब आपने अपना काम एंड कंपोज नेचर दिखाया, और अंत में जाते जाते आप उसके दिमाग में मार्क्स का सेडिमेंट बिछाते जाएंगे जो डेल्टा बना रही है नदी, और आप बनाएंगे मार्क्स के हिसाब से। जाते जाते भी छाप छोड़ गए, डेल्टा नदी बना गई, आपने क्या बना गया, सर देखो ये मेरा आइडिया है, ये मेरा विजन है, ये मेरा कंक्लूजन है, ये देख के नंबर दो। अब ये आपको लग रहा होगा कि I am speaking, तो आपको लग रहा होगा कि सर ये बोलना आसान है, करना मुश्किल है। माना करना मुश्किल है, पर लिखिए तो ऐसे, आप चालू तो करिए। और हम तो आपसे पूरा ऐसे लिखने भी नहीं बोलेंगे। अगर आप फ्रेमवर्क भी बना पाएंगे तो हम आपके साथ खड़े रहेंगे और आपको बताते रहेंगे क्या गलत कर रहे हैं आप, but you will have to be there. आपका अगर फ्लो बन गया अच्छा, इससे बेहतरीन कुछ नहीं है इस essay में। I need you to develop flow of the essay, और वो फ्लो कैसे होगा हम लोग सेशंस में डिस्कस करेंगे, but you have to be there as per the flow of any river, you have to develop that flow. Examiner को कठिनाई मत होने दीजिए, वो जैसा उसको परसीव करना चाह रहा है उसको परसीव होने दीजिए। Let it be very soothing for the examiner and you are going to get marks, that is for sure, that is my assurance to you. ये कॉम्प्रिहेंसिव होना चाहिए, फ्लो होना चाहिए, विजनरी होना चाहिए। अगर ये तीन आपने डाला है उसमें, अब आपको कोई नहीं रोक सकता है। आपका ये essay one of the best omni essays होगा और upsc हमें यही चाहता है। अ, अमित बिंदोला जी, हम आपसे बहुत क्षमा चाहेंगे, एक्चुअली ये हिंदी में हम बोल सकते हैं, पर वो जो कीवर्ड्स होंगे, जो चीज होंगी ना, वो आप इंग्लिश में लिख के ना, हम आपसे अनुरोध करेंगे कि आप उसको अगर ट्रांसलेट कर सकेंगे तो बेहतरीन रहेगा आपके लिए, क्योंकि वो बहुत टाइम ले लेगा फिर हमारा। हम अपनी तरफ से कोशिश कर पाएंगे, पर हम फिर भी आपसे निवेदन करेंगे, करबद्ध होकर हम आपसे निवेदन करेंगे कि आप अगर थोड़ा सा उसको ट्रांसलेट कर लें तो शायद बेहतर हम सबके लिए होगा।
I want you to focus upon the words mentioned in the UPSC instruction. उसने साफ बोला आपका essay कैसा हो, क्लोज विद द टॉपिक। एक चीज एकदम गांठ मार लीजिएगा, आप जो पैराग्राफ खोलेंगे, कसम खा लीजिए एकदम, आप जो पैराग्राफ खोलेंगे उस पैराग्राफ का रिलेशन आपके essay टॉपिक से होना चाहिए। जब essay लिखने बैठे upsc के लिए ना, तो कसम खा के बैठे, प्रतिज्ञा लेके बैठे कि मैं जो पैराग्राफ लिखूंगा मैं सिर्फ इस टॉपिक के लिए ही लिखूंगा, इधर उधर की बात मुझे नहीं करनी है। You have to be as close as you can to the topic. ये याद रखिएगा बिल्कुल। I have to be very close to the topic, not diverging here and there. I have to arrange my ideas well into paragraphs and that should be orderly flow. ये दोनों आपको क्या दिखा रहा है? फ्लो। देखिए upsc में लिखा था, हम बोल ही नहीं रहे, upsc में हो रहा है। The candidates are inter, are supposed to be maintaining their closeness, arranging their ideas into an orderly fashion. Be concise. Sorry, concise का मतलब ये होता है कि आपको कोशिश करनी है, you have to be very much specific with your words, speak less but have more of impact. ये session अगले 10 घंटे के लिए भी हो सकता है, पर वो इंपैक्ट नहीं बनाएगा। ये session अपनी अवधि के लिए होगा तो ही इंपैक्ट बनाएगा। I want you to just develop that style. कम बोलो, कम लिखो, पर ऐसा लिखो हिल जाए सामने वाला। और ये तरीका आएगा, देखिए ये एक दिन में नहीं होगा, पर एक दिन जरूर होगा। आप थोड़ा साथ देंगे, होगा जरूर। You will have to practice with me. Effective होना चाहिए, कोहेरेंट होना चाहिए। इफेक्टिव का मतलब इंपैक्ट बनाए, इंपैक्ट बनाए। ऐसा एग्जांपल लिखो, ऐसी चीज लिखो, इंपैक्ट बनाए एंड कोहेरेंट होना चाहिए। All the paragraphs that you have written आपस में एम्बिग्यूटी ना पैदा करने लगे। ऊपर लिख के आए कि ये मेरा मीनिंग इसका ये है, नीचे कुछ और लिख रहे हैं, इसका मीनिंग इसके खिलाफ जा रहा है, वो कोहेरेंट आइडिया नहीं है। अगर आपके मस्तिष्क का कंफ्यूजन आपने पेपर में लिख दिया तो एग्जामिनर समझ गया कि you can not articulate well, आप आर्टिकुलेट नहीं कर पाओगे, समझ गए। तो कोहेरेंट का मतलब be on the topic and every paragraph must speak of the topic, then only you are writing a good essay. That is my, my idea about this essay, my comprehensiveness about the essay. अब हम लोग जैसे जैसे घुसेंगे अंदर essay के टॉपिक में, तो हम आपको बताएंगे कि एक बर्गर जितना इंटरेस्टिंग होता है खाने में, जिन लोगों को पसंद हो, वैसा ही मेरा essay भी होता है, जिसके दो बन के बीच में इतना मैंने मटेरियल भर रखा है, इतना मटेरियल भर रखा है कि उस मटेरियल की खुशबू और स्वाद अलग ही है, पर मेरे बन का भी फ्रेशनेस बड़ा अलग है। तो जिनके मुंह में पानी आ रहा है, कोई बात नहीं, थोड़ा सा बर्गर खा लीजिएगा आज हमारी तरफ से। पर ये जो दो बन के पीस हैं, ये मेरे इंट्रोडक्शन और कंक्लूजन जो हैं, वो ऐसे इतने फ्रेश हैं, इतने इंपैक्टफुल हैं कि इसके बीच में लगभग आपको सब बढ़िया कंटेंट मिल सकता है।
And at last the only thing that I would like to talk about is, क्या आपके पास कंटेंट है? क्या आपके पास कंटेंट है? हाँ या ना? I would say yes, आपके पास कंटेंट है। आपके पास कंटेंट कौन सा बना हुआ है एक बार याद करिएगा तो। मेरे पास मेरा ब्रह्मास्त्र है जीएस का, मेरे पास मेरा ब्रह्मास्त्र है जनरल स्टडीज का। जनरल स्टडीज में क्या है मेरे पास? भाई आप कुछ भी ले लो, पेपर 1 से लेके पेपर 2, पेपर 3, पेपर 4 सब है मेरे पास। मेरे पास इतिहास भी है, मेरे पास भूगोल भी है, मेरे पास राजनीति भी है, मेरे पास इकोनॉमी भी है, मेरे पास साइंस टेक्नोलॉजी सब कुछ है मेरे पास। कंटेंट की कमी थोड़ी ना है। I have the Brahmastra of essay. पर इस ब्रह्मास्त्र को धारण करने के लिए जो आपको धनुष चाहिए वो भी होना चाहिए, और वो धनुष आपके शब्द हैं और आपका दूसरा वर्जन है जो कि सिर्फ इसमें नहीं जाएगा, वो आपके लाइफ में, आपके आइडियाज में भी जाएगा। मेरे आइडियाज और लाइफ के धनुष पे जीएस जब चढ़ाइएगा तब ज्यादा मजा आएगा। Ethics also, I have the ethics. Ethics क्या है? All about life. तो मैं जनरल स्टडीज के अपने बाण को, अस्त्र को, ब्रह्मास्त्र को अपने वर्ड्स और लाइफ के धनुष पे जब चढ़ाऊंगा तब शायद वो कंटेंट बन के आएगा and then I can use it. कहने में देखिए बड़ा आसान लगता होगा, but when we write it down it is difficult. But एक बार, दो बार, चार बार, पांच बार, जैसे ही आप छठी बार ऐसे लिखेंगे वैसे ही आपका दिक्कत सॉल्व होने लगेगा। Have faith in me, I am telling you, have faith. होगा, पर आपको लिखना पड़ेगा। अगर आप नहीं लिखेंगे तो अच्छा नहीं होगा। और हम आपका साथ इतना दे सकते हैं कि I will try to have your scripts, I will evaluate, और आपको हम जल्दी से पहुंचा देंगे। तो टेलीग्राम पे तो वैसे आप जुड़े ही होंगे सब लोग, जो लोग नहीं जुड़े अभी भी जुड़ जाइएगा ना। Chandramouli S I R is the group, Chandramouli S I R is the group, इससे आप जुड़ जाइएगा और चीजें करते हैं फिर, ठीक है। And of course we are going to go into the brainstorming in every session of ours. कुछ फैक्ट हम देंगे, कुछ फैक्ट आप देंगे, कुछ पॉइंट हम बताएंगे, कुछ पॉइंट्स आपसे लेंगे, और हम लोग एक बहुत ही बढ़िया सा इसका थीम बनाने वाले हैं। हम आपको अपना स्टाइल बता दे रहे हैं, हम जो पिछले साल भी किए होंगे आपको बता दें, हम लोग थीम बेस्ड चलते हैं ऐसे में। हमारे पास कुछ 10 थीम है, उस 10 थीम में हम लोग सबको फिट कर देते हैं, सारा ऐसे इसी में आता है। और इंटरचेंजेबल थीम्स भी हैं, जैसे एक थीम का उठा के फैक्ट कहीं और यूज करेंगे, उसका उठा के कहीं और यूज करेंगे, वी कैन डू दिस, ठीक है। चलिए, तो आज के लिए आपसे हम विदा लेंगे, कल आपसे मुलाकात होगी, कल आपसे मुलाकात होगी फिर, और हम इसका session कर लेंगे। ये देखिए पिछले बार का पेपर है, हम लोग जैसे जैसे session चालू करेंगे आपसे हम डिस्कस करते चलेंगे कि ये कैसे क्या करना था। मुश्किल है, ऐसा नहीं कि एक बार में होगा, पर एक बार जरूर होगा, एक दिन जरूर होगा। Will try to see into this. आपके कोई प्रश्न तो आप नीचे लिख लीजिएगा, otherwise that would be all from my side. Let's meet as the session goes forward. We are going to meet every alternate day और एवरी डे, जैसा कि होगा हम बता देंगे आपको। और आप देख सकते हैं कि हमारे पास ऑप्शनल बैचेस भी लॉन्च्ड है, तो आपको कोई भी इसमें से लेना हो आप ले सकते हैं। आप बस याद रखिएगा सी एम सी कोड, जिसमें आप जुड़ सकते हैं हमारे साथ।
और कोर्स चालू होने वाला है। प्रीलिम्स एनालिसिस आप सबने अब तक तो देख ही लिया होगा, हमारे चैनल पे ही है। और ईएमआई में भी आप पे कर सकते हैं, पूरा पैसा एक बार नहीं देना, आप ईएमआई में पे कर सकते हैं। देखिए हर रोज करेंगे ना तो उसका वैल्यू कम हो जाता है। हर रोज बस हिंदू और इंडियन एक्सप्रेस ही हो तो अच्छा है। Class timing Pradeep ji happens in the evening around 10:30 in the evening. जब सब काम खत्म करके आप आराम कर रहे होंगे ना साढ़े दस बजे रात में, तब आ जाइएगा। और आपको बता दें अगर आप दिल्ली में हो तो आप मिल सकते हैं हमसे आके करोल बाग पे, आप नंबर लिखा हुआ टेलीग्राम पे कभी भी रीच कर सकते हैं। प्लस आपको बता दें हमारा ऑफलाइन बैच चालू हो चुका है, तो अगर आपको लगता है कि मुझे सामने से ही पढ़ना है, देख के पढ़ना है, तो आप आ सकते हैं। सीएमसी कोड आप वहां भी अप्लाई करेंगे तो आपको एक ऑफर मिल जाएगा। आ, ये 11 तारीख को एक टेस्ट हो रहा है, ठीक है, 11 जून को 11 बजे स्कॉलरशिप टेस्ट है। आप जब एडमिशन लेंगे ना तो आपको फायदा मिल सकता है, तो देख सकते हैं आप, you can put in there. So that would be all from my side. Thank you so much, take care, जय हिंद। और एक चीज बता दें, निरंतरता ही सफलता की कुंजी है। जो निरंतर है वही सफल है। आपको सिर्फ सिर्फ निरंतर रहना है, सफलता खुद आपके पास आएगी, विश्वास रखिए। बहुत बहुत धन्यवाद, thank you so much, take care, जय हिंद, बाय बाय एवरीवन, बाय।